नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। N T A U G C NET J R F Hindi की तैयारियों के अंतर्गत आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के सौ प्रमुख कथनों के बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो इससे पहले हमने इनके सत्तर जो कथन थे, जो प्रमुख थे, वो मैंने आपको बता दिए थे। आज हम डिस्कस करेंगे इकहत्तर से लेकर के इनके आखिरी सौ तक के जो जितने भी कथन हैं उनके बारे में। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। इससे पहले हमने देखिए जो तुलसीदास के बारे में इनके जो प्रमुख कथन थे वो पढ़ लिए थे। सत्रहवां एक बार फिर से मैं आपको सुना देता हूँ। तुलसीदास की वाणी की पहुँच मनुष्य के सारे भावों और व्यवहारों तक है। तो ये वाला कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। किसके बारे में है ये? ये है तुलसीदास जी के बारे में, क्योंकि उनकी वाणी की पहुँच ये मानते हैं कहाँ तक है, मनुष्य के सारे भावों और व्यवहारों तक है। नेक्स्ट है देखिए सेवेंटी वन, ये कहते हैं कि यह एक कवि तुलसीदास के बारे में ये कह रहे हैं ही हिंदी को प्रौढ़ साहित्यिक भाषा सिद्ध करने के लिए काफ़ी है। तो तुलसीदास जी को आचार्य रामचंद्र शुक्ल हमेशा प्रमुख श्रेणी में रखते हैं हिंदी साहित्यकारों में, और तुलसीदास के संबंध में ये कहते हैं कि यही एकमात्र ऐसे हैं जिन्होंने हिंदी को क्या किया, प्रौढ़ साहित्यिक भाषा सिद्ध करने के लिए काफ़ी माना जाता है। किसको? स्वामी गोस्वामी तुलसीदास जी को। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए, आचार्यों की छाप लगी हुई आठ वीणाएं श्री कृष्ण की प्रेम लीला कीर्तन करने उठी, जिनमें सबसे ऊंची सुरीली और मधुर झंकार अंधे कवि सूरदास की वीणा की थी। तो ये बात भी किसने कही है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही है। ये सूरदास जी के बारे में ये कह रहे हैं। ठीक है, फिर कहते हैं देखिए, और कृष्ण भक्तों के समान इन्होंने गीति काव्य का आश्रय न लेकर कवित सवैयों में अपने सच्चे प्रेम की व्यंजना की है। तो ये बात किसके बारे में कही है? रसखान के संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही है। तो कई बार प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जाता है कि ये वाली पंक्ति शुक्ल ने किसके संबंध में कही है, इसको भी हमें याद करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब मैं हर बार यही कहता हूँ कि शुक्ल किस कवि के लिए या किस काल के लिए या किस काल की विशेषता के बारे में क्या कहते हैं, ये भी बहुत बार पूछा जाता है। तो प्रश्न को हर तरीके से याद करना बहुत ज़रूरी है। तो रसखान के संबंध में इन्होंने ये बात की हुई है कि इन्होंने क्या किया, गीत काव्य का आश्रय न लेकर, लेकर कवित स्वयं में अपने प्रेम की व्यंजना की है। ठीक है, रसखान के संबंध में ये कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, रहीम का हृदय द्रवीभूत होने के लिए कल्पना की उड़ान की अपेक्षा नहीं रखता था। वह संसार के सच्चे और प्रत्यक्ष व्यवहारों में ही द्रवीभूत होने के लिए पर्याप्त स्वरूप पा जाता था। ठीक है, तो ये किसके बारे में इन्होंने कहा है? रहीम के बारे में इन्होंने ये बात कही है। नेक्स्ट है, उसके बाद देखिए सेवेंटी फाइव, भूषण के वीर रस के उद्गार सारी जनता के हृदय की संपत्ति हुए। तो जो भूषण थे वो वीर रस के उद्गार क्या थे, सारी जनता के हृदय की संपत्ति हुए। ये भूषण के बारे में ये कहते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। अगला कथन देखिए इसी के साथ ही है, जो मैंने यहाँ पर इनके तीन कथन हैं जो भूषण के संबंध में ही है, वो मैंने यहाँ पर आपके बीच में रख दिए हैं, एक में ही इनको पिरो दिया है। आगे ये कहते हैं कि शिवाजी और छत्रसाल की वीरता के वर्णनों को कोई कवियों की झूठी खुशामद नहीं कह सकता। तो शिवाजी और छत्रसाल की जो वीरता है उसका वर्णन कोई भी कवियों की झूठी खुशामद नहीं कह सकता। क्यों? क्योंकि ये भी मानते हैं कि जो शिवाजी और छत्रसाल थे क्या थे, ये बहुत वीर थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, वे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं। तो हो सकता है इस तरीके से पूछ लिया जाए कि वे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर दिया, और उसके बाद इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि ये पंक्तियां किसके संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही हैं। तो ये होगा आपका भूषण के बारे में, जो हमारे रीतिकालीन जो एकमात्र कवि हैं वीर रस के। ठीक है, तो भूषण के संबंध में ये कहते हैं कि ये हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए 76 मतीराम। तो मतीराम के बारे में ये बोलते हैं कि मतीराम की सी रस स्निग्ध और प्रसादपूर्ण भाषा रीति का अनुसरण करने वालों में बहुत ही कम मिलती है। तो रीतिकाल के अन्य कवियों में इनकी तरह जो रस स्निग्ध और प्रसारपूर्ण भाषा है है ना, वो कम लोगों में देखने को मिलती है। ये बात इन्होंने कही है मतीराम के संबंध में। तो जितने भी हमारे रीतिकालीन कवि हैं देखिए उनके संबंध में इन्होंने बहुत सारी चीज़ें कही हुई हैं। और साथ ही साथ इससे आगे वाली जो हमारी वीडियो होगी दोस्तों, वो होगा पूरा का पूरा लेक्चर हमारा जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो छायावादी कवि हैं उनके बारे में क्या चीज़ें कही हैं उसको लेकर हम आएंगे। और एक लेक्चर उसके तुरंत बाद हम आप अपना जो स्थापना और तर्क वाला है वो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। तो नेट से पहले पहले हम ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि स्थापना और तर्क से भी बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं और अक्सर स्टूडेंट उनको गलत कर लेते हैं। तो उससे पहले एक लेक्चर उसका भी मैं आपके सामने डिलीवर करूंगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, श्रृंगार रस के ग्रंथों में जितनी ख्याति और जितना मान बिहारी सतसई का हुआ उतना और किसी का नहीं। तो ये वाली पंक्तियां बहुत बार परीक्षा में पूछी गई हैं और ऐसा नहीं है कि एक बार पूछ लिया गया उसके बाद नहीं पूछी हैं, तो बार बार इनको पूछा जा रहा है, तो हो सकता है कि पूछी जाए, इसलिए इनको याद करना बहुत जरूरी है। बिहारी सतसई के बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये कहते हैं, ठीक है, कि सबसे ज़्यादा ख्याति और मान सम्मान इसी रचना को मिला है। ठीक है, इसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक रत्न माना जाता है। तो शुक्ल जी कहते हैं कि जो बिहारी सतसई है इसका हर एक दोहा क्या है, एक रत्न के समान है। ठीक है, तो हो सकता है कि किस जो इनकी कृति है उसको इन्होंने कि माना है कि उसका रत्न, उसका एक एक दोहा क्या है, रत्न है। तो ये बिहारी सतसई के लिए ही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए 78, यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता। तो ये भी बिहारी सतसई के रिगार्डिंग ही इन्होंने बात कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो बिहारी के बारे में देखिए आगे ये क्या लिखते हैं कि बिहारी की रस व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके अनुभवों के विधान में दिखाई पड़ता है। तो ये वही बिहारी के संबंध में इन्होंने बात कही है कि बिहारी की जो रस व्यंजना है उसका जो पूर्ण वैभव है उनके अनुभवों के विधान में दिखाई पड़ता है। क्लियर है। 80 है देखिए, भावों की बहुत उत्कृष्ट और उदात्त स्वरूप बिहारी में नहीं मिलता।
कि भावों का जो बहुत उत्कृष्ट और उदात्त स्वरूप है वो बिहारी में नहीं मिलता है, ये भी शुक्ल जी कहते हैं। और साथ ही साथ कहते हैं कविता उनकी श्रृंगारी है पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंचती, नीचे ही रह जाती है। तो उनकी कविता क्या है, बोले श्रृंगारी है पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंच पाती, नीचे रह जाती हैं। ये बात भी किसके संबंध में कही है, बिहारी के संबंध में इन्होंने कही है। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए, जिस कवि में कल्पना की समाहार शक्ति के साथ भाषा की समाहार शक्ति जितनी अधिक होगी उतना ही वह मुक्तक की रचना में सफल होगा। यह क्षमता बिहारी में पूर्ण रूप से वर्तमान थी। तो बिहारी के संबंध में इन्होंने बहुत सारी पंक्ति कही हैं। देखिए कौन सी पंक्ति पूछ ली जाए कोई नहीं जानता, इसलिए जो चीज़ें भी इन्होंने जिसके बारे में कही हैं उनको एक बार याद करना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट देखिए, प्रेम की तन्मयता की दृष्टि से आलम की गणना रसखान और घनानंद की कोटि में होनी चाहिए। ठीक है, तो रसखान के बारे में ये कहते हैं कि जो प्रेम की तन्मयता की दृष्टि से, सॉरी आलम, जो आलम की गणना किन के साथ करते हैं, ये रसखान और घनानंद की कोटि में होनी चाहिए। फिर आगे देखिए, ये पहला कथन तो यहाँ तक कंप्लीट हो गया। दूसरा इसी के साथ ही वाला जो कथन है देखिए, ये कहते हैं कि ये प्रेमोन्मत्त कवि थे। हो सकता है सिर्फ ये वाले जो पांच शब्द हैं, चार शब्द हैं, ये प्रेमोन्मत्त कवि थे। तो इसके बारे में बोला जा सकता है कि ये किसके संबंध में कहें, तो ये आलम के बारे में ही होगा। ठीक है, और अपनी तरंग के अनुसार रचना करते थे। ठीक है, तो इस तरीके से भी प्रश्न बन सकता है कि शुक्ल जी ने किसका किसके लिए कहा है कि वे अपनी तरंग के अनुसार रचना करते थे, तो ये भी किसके लिए होगा, आलम के लिए ही इन्होंने कहा है। ठीक है, तो प्रश्न बनने की संभावना देखिए, ये जो 82 वाला मैं आपको बता रहा हूँ कथन, इनमें से अलग कथन अलग तरीके से प्रश्न बनने की संभावना है। ठीक है, इसी से इनकी रचनाओं में हृदय तत्व की प्रधानता है, प्रेम की पीर या इश्क का दर्द इनके एक एक वाक्य में भरा पाया जाता है। तो ये भी किसके संबंध में इन्होंने कही है, आलम के संबंध में इनकी ये बात कही है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, घनानंद साक्षात रसमूर्ति और ब्रजभाषा के प्रधान स्तंभों में हैं। तो ये घनानंद के संबंध संदर्भ में है कि वो क्या है, साक्षात रसमूर्ति और ब्रजभाषा काव्य के प्रधान स्तंभ हैं। क्लियर है ना। 84 है देखिए, ठाकुर बहुत ही सच्ची उमंग के कवि थे। और ये वाली पंक्ति मैंने आपको अपनी जब हम जो अपना मॉक टेस्ट की सीरीज कर रहे थे उसमें भी बताई हुई है कि किसके संबंध में ये शुक्ल जी ने कही है, ठाकुर के संबंध में ही कही है कि सच्ची उमंग के कवि थे और इनमें कृत्रिमता का लेश भी नहीं है, न तो कहीं व्यर्थ का शब्दाडंबर है और न कल्पना की झूठी उड़ान और न ही अनुभूति के विरुद्ध भावों का उत्कर्ष। ठाकुर के संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये महत्वपूर्ण कथन है, परीक्षा में पूछे जाने की संभावना शत प्रतिशत है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ठाकुर प्रधानतः प्रेम निरूपक होने पर भी लोक व्यवहार के अनेकांगदर्शी कवि थे। तो ठाकुर के संबंध में इनका दूसरा कथन ये है। अब द्विजदेव के बारे में ये कहते हैं देखिए कि ऋतुवर्णन में द्विजदेव के हृदय का उल्लास उमड़ पड़ता है। ठीक है, तो कई बार इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है कि ऋतु वर्णन किसने किया है, जो हमारे रीतिकालीन कवि हैं, तो उसमें नाम प्रमुखता से लिया जाता है द्विजदेव जी का। क्लियर है। 87 है देखिए, हम पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी के पद्य रचना की एक प्रणाली के प्रवर्तक के रूप में पाते हैं। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी के, को ये क्या मानते हैं कि पद्य रचना की प्रणाली के प्रवर्तक माने जाते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार। ठीक है, नेक्स्ट है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के बारे में ये कहते हैं कि बहुत वस्तु स्पर्शनी प्रतिभा निराला जी में है। तो ऐसी जो छोटी छोटी पंक्तियां हैं यही अक्सर पूछी जाती हैं कि ये किसने कही है। तो बहुत वस्तु स्पर्शनी प्रतिभा किसमें मानी है shukl ने? निराला में मानी है। नेक्स्ट है ये वाली पंक्ति देखिए, नेट जो जून 2019 में हुआ था उसमें पूछी गई थी कि विलक्षण बात यह है कि आधुनिक गद्य साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन नाटकों से हुआ है। तो ये shukl जी ने कहा है। नेक्स्ट देखिए, श्रद्धा का व्यापार स्थल विस्तृत है, प्रेम का एकांत। प्रेम में घनत्व अधिक है, श्रद्धा में विस्तार। तो श्रद्धा और भक्ति जो इनका निबंध है उसकी ये पंक्तियां हैं। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, सामाजिक जीवन की स्थिति और पुष्टि के लिए करुणा का प्रसार आवश्यक है। तो करुणा भी इनका निबंध है, वहां से ये पंक्तियां देखिए, सामाजिक जीवन की स्थिति और पुष्टि के लिए करुणा का प्रसार जरूरी है, ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र जी शुक्ल जी। फिर कहते हैं कि गुण प्रत्यक्ष नहीं होता, उसके आश्रय और परिणाम प्रत्यक्ष होते हैं। अनुभवात्मक मन को आकर्षित करने वाले आश्रय और परिणाम हैं, ये गुण नहीं, यही अनुभूति के विषय हैं। अनुभूति पर प्रवृत्ति और निवृत्ति निर्भर है। अनुभूति मन की पहली क्रिया है, संकल्प विकल्प दूसरी। तो इस तरीके की पंक्तियां देखिए, ये स्थापना और तर्क में ज़्यादातर पूछी जाती हैं और स्थापना और तर्क के जो प्रश्न बनने की संभावना आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जो निबंध हैं उनसे ही ज़्यादा रहती है। ठीक है, तो उनके निबंधों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, खासकर जो हमारा इन पाठ्यक्रम में शामिल है। देखिए कविता क्या है, उससे भी बहुत सारे प्रश्न बनने की संभावना रहती है। नेक्स्ट है देखिए, जैसे वीर कर्म से पृथक वीरत्व कोई पदार्थ नहीं, वैसे ही सुंदर वस्तु से पृथक कोई सौंदर्य कोई पदार्थ नहीं। ठीक है, तो ये वाली पंक्ति भी इंपॉर्टेंट है, ये भी shukl जी की है, इसको भी पूछे जाने की संभावना है। नेक्स्ट देखिए, तुलसीदास की वाणी एक और तो व्यक्तिगत साधना के मार्ग में विरागपूर्ण शुद्ध भगवत जन का उपदेश करती है, दूसरी ओर लोक पक्ष में आकर पारिवारिक और सामाजिक कर्तव्यों का सौंदर्य दिखाकर मुग्ध करती है। तो ये वाली पंक्ति भी किसकी है? shukl जी है की ही है, तुलसीदास के संबंध में। आखिरी ये देखिए, तुलसीदास जी उत्तरी भारत की समग्र जनता के हृदय मंदिर में पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा के साथ विराज रहे हैं। हालांकि ये वाली पंक्ति हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है, यहाँ पर ये एक बार फिर से मैंने इसको रख दिया है। तो इसके बाद की जो चार हमारे इनके जो कथन बच गए हैं उनकी भी मैं पीडीएफ किसी कारणवश नहीं बना पाया हूँ। आगे वाले लेक्चर में जब हम shukl के जो छायावादी कवियों के ऊपर जो इनके कथन हैं उस वाली वीडियो के साथ मैं उनको ऐड कर दूंगा। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।